नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि cefoclox tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, cefoclox tablet को कैसे लेना चाहिए और cefoclox tablet की वजह से क्या Side Effects हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि cefoclox tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। सेफोक्लोक्स एक ब्रांड नेम है। cefoclox tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन सेफपोडोक्सिम होता है। cefoclox tablet 100 mg व 200 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। cefoclox tablet एक एंटीबायोटिक दवा है। cefoclox tablet का उपयोग शरीर में बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने पर किया जाता है, जैसे फेफड़ों में बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने पर, निमोनिया होने पर, खांसी होने पर, पेट में इन्फेक्शन होने पर, दांतों या मसूड़ों में इन्फेक्शन होने पर, जोड़ों या हड्डियों में इन्फेक्शन होने पर, पेशाब में इन्फेक्शन होने पर और कान, नाक, गले या त्वचा पर इन्फेक्शन होने पर डॉक्टर cefoclox tablet को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा त्वचा पर कोई फोड़ा फुंसी होने पर, त्वचा पर कोई घाव होने पर या त्वचा पर कोई इन्फेक्शन होने पर भी डॉक्टर cefoclox tablet को लेने की सलाह दे सकता है। शरीर में इन्फेक्शन होने पर बुखार हो सकता है, इसलिए बुखार होने पर भी डॉक्टर cefoclox tablet को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडीशंस है जिनमें आपका डॉक्टर cefoclox tablet को लेने की सलाह दे सकता है। Side Effects की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में cefoclox tablet की वजह से कोई Side Effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में cefoclox tablet की वजह से कुछ सामान्य Side Effects हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बदहजमी होना, त्वचा पर रैशेस होना, पेट में दर्द होना और दस्त होना आदि Side Effects cefoclox tablet की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि cefoclox tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। cefoclox tablet को खाना खाने के बाद लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज़्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर सेफोक्लोक्स 200 mg tablet को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं और 12 साल से कम उम्र के बच्चों को डॉक्टर cefoclox tablet को शरीर के वजन के हिसाब से 10 mg पर किलोग्राम और पर डे के हिसाब से डोज को दो समान भागों में डिवाइड करके लेने की सलाह देते हैं। cefoclox tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको cefoclox tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। cefoclox tablet को केवल उतने समय के लिए ही लेना चाहिए जितने समय के लिए आपके डॉक्टर ने cefoclox tablet को लेने की सलाह दी है, क्योंकि लगातार ज्यादा लंबे समय तक cefoclox tablet को लेने से एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस हो सकता है और एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस होने पर वो एंटीबायोटिक दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी और cefoclox tablet को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका इन्फेक्शन वापस आ सकता है। इसलिए आपको cefoclox tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताए गए समय तक पूरा लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि cefoclox tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किडनी की कोई समस्या है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए, क्योंकि लिवर और किडनी की बीमारी से पीड़ित व्यक्तियों में cefoclox tablet की डोज घटानी पड़ सकती है। cefoclox tablet वायरल इन्फेक्शन होने पर जैसे जुकाम या फ्लू होने पर काम नहीं करती है। वैसे cefoclox tablet प्रेग्नेंट महिलाओं और गर्भ में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुंचाती है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी cefoclox tablet का सेवन करना सुरक्षित है। इसलिए जरूरत पड़ने पर डॉक्टर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को cefoclox tablet को लेने की सलाह दे सकता है। video को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको video पसंद आया तो प्लीज़ video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका cefoclox tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।